नमस्कार दोस्तों, all India gst drive के ऊपर काफी लोगों की ये क्वेरी आ रही है कि हमने GST में एड्रेस हमारे घर का दिया हुआ है, तो क्या इससे कुछ इश्यू होने वाला है, क्या हमारे घर पे भी वो आ सकते हैं चेक करने के लिए? तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर मैं दूं उससे पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि इस ड्राइव के ऊपर बहुत सारे और भी डाउट्स थे आप लोगों के, जो मैंने एक प्लेलिस्ट के माध्यम से सारे डाउट आपके सॉल्व करने की कोशिश करी है। उस प्लेलिस्ट में तीन से चार तक video हम अभी अपलोड कर चुके हैं, जो इस video के एंड में आपको वो प्लेलिस्ट की लिंक दिख जाएगी, तो आप प्लेलिस्ट जरूर देखें, उसमें काफी सारे डाउट आपके सॉल्व होंगे एंड डेफिनेटली आपको वो प्लेलिस्ट पसंद आने वाली है। अब आते हैं आज के इस डाउट पे कि क्या घर का एड्रेस दिया हुआ है उससे कुछ इश्यू होगा क्या। तो पहली चीज दोस्तों, GST कानून में, GST लॉज में कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ है कि GST रजिस्ट्रेशन लेते समय आप आपके घर का एड्रेस नहीं दे सकते हो, ये कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। जहां से आप बिजनेस कर रहे हो वहां का आप एड्रेस दे सकते हो। तो अगर आपका नेचर ऑफ वर्क ऐसा है कि उसे आप घर से भी कर सकते हो, जैसे आज मान लो मैं एज ए फ्रीलांसर वर्क कर रहा हूं, मुझे पता है कि मैं मेरे घर से बैठ के भी फ्रीलांसिंग वर्क कर सकता हूं, मैं सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंटेशन की सर्विस दे सकता हूं, टैक्स रिटर्न फाइलिंग की सर्विस दे सकता हूं। तो अगर मेरा नेचर ऑफ वर्क ऐसा है कि मैं घर से कर सकता हूं, कई लोग छोटे मैन्युफैक्चरर होते हैं, जॉब वर्कर होते हैं, वो भी शायद अपने घर से वर्क कर सकते हैं। तो अगर आपका नेचर ऑफ वर्क ही ऐसा है कि आप घर से कर सकते हो और आपने घर का GST नंबर लिया हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, उससे कानून कहीं आपको मना नहीं कर रहा है। GST कानून की मैं बात कर रहा हूँ। तो और बात रही कि अगर घर का एड्रेस दिया हुआ है तो क्या घर पे भी आ सकते हैं? जी हाँ, घर पे भी वो आ सकते हैं। वो घर पे इसलिए नहीं आ रहे कि उनको आपका घर चेक करना, नहीं, वो घर पे इसलिए आ रहे हैं क्योंकि आपने GST में एड्रेस जो है वो घर का दिया हुआ है। तो आपको उससे घबराने की जरूरत नहीं है। घर का एड्रेस दे रखा है तो आपको जो कंप्लायंसेज हैं जो पिछले वीडियोस में बताते हुए आए हैं, नेम बोर्ड, अंदर GST certificate, books of accounts maintain, वो सब कंप्लायंस आपको प्रॉपर रखनी है। बाकी इस चीज से नहीं घबराना है कि घर का एड्रेस दिया हुआ है तो आपने कोई गैर कानूनी काम किया है। दोस्तों, आगे के वीडियोस में हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर पाया जाता है कि आपका GST नंबर फेक है तो डिपार्टमेंट क्या क्या एक्शन ले सकता है। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि कैसे पता लगाएं कि कोई ऑफिसर जो आ रहा है कहीं वो खुद तो फेक नहीं है, कहीं फर्जी ऑफिसर तो नहीं आ रहा, कहीं कोई फ्रॉड तो नहीं हो रहा आपके साथ, उससे कैसे बचे, ये भी हम डिस्कस करेंगे आगे के वीडियोस में। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, मिलते हैं नई video में नई जानकारी के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।